Hello friends, मैं Prabhjot kaur Sandhu स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पर। तो आज की जो मैं vlog बनाने लगी हूँ, शुरू कर रही हूँ, मैं बना रही हूँ कढ़ी और कढ़ी बना रही हूँ बिल्कुल ऑयल फ्री। और मैं जब भी कढ़ी बनाती हूँ ऑयल फ्री बनाती हूँ, इसमें मैं तेल नहीं डालती। ये मैंने सारा कुछ कढ़ाई रखी हुई थी और डाल रही हूँ सूखे मसाले, जीरा है, अजवाइन है और है मेथी, मेथरे, वो जो मेथ होता है ना फेनुग्रीक्स, वो है। इनको भून कर और सारा कुछ मैंने डाल देना, प्याज, लहसुन, अदरक जो भी है, हरी मिर्च वगैरह। तो फिर जो मेन मसाले होते हैं वो डाल दूँगी, हल्दी, लाल मिर्च और नमक स्वाद अनुसार। बड़ी अच्छी कढ़ी बनती है। हाँ, लेकिन जो पकौड़े निकालती हूँ वो मैं तेल में निकालती हूँ, क्योंकि पानी वाले पकौड़े कोई पसंद नहीं करता जी। <laughs> तो इसलिए फिर, और इतनी टेस्टी बनती है ना कढ़ी कि आप सोचेंगे अच्छा बिना तेल के भी कढ़ी बनती है, बनती है और बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो ये मैं डाल रही हूँ, हल्दी डाली है। आप बताएं आप कैसे बनाते हैं कढ़ी? मोस्टली तो तेल में ही बनाते होंगे या कई लोग देसी घी में बनाते हैं। आप ऐसे बनाकर देखिए, बड़ी अच्छी बनती है। आलू डाले हैं अब मैंने, आलू डाल के और <clears throat> बाद में सारा इसमें डाल दूंगी जो घोल तैयार किया हुआ है बेसन और दही का। और फिर बाद में ये बनती रहेगी तो फिर साथ-साथ में पकौड़े निकाल लूँगी। सर्दी बहुत हो रही है और बहुत ज़्यादा <clears throat> टेम्परेचर है जो लो जा रहा है और काम करने का भी मन नहीं करता, लेकिन क्या करें, ज़िंदगी है तो करना तो पड़ेगा ही। तो ये मैं घोलने लगी हूँ, घोल बना रही हूँ ये बेसन और दही का। ये मैंने डाल दिया अपने मसाले में। और ये अब साथ साथ में ये बनेगी कढ़ी और साथ साथ में मैं पकौड़े निकाल के साथ साथ में डाल दूँगी। साथ में बनाए थे चावल, उनकी उसकी मैं वीडियो नहीं बना पाई चावलों की, तो माफ़ कीजिएगा। <laughs> वो तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, फीके चावल बनाने, प्लेन वाले राइस।
तो ये मैं पकौड़ों के लिए बेसन डाला, साथ में मैंने इसमें कसूरी मेथी डाली है। ये मेथी हम घर की बनाते हैं सूखा कर ना, क्योंकि हम बेचते हैं तो फिर सुखा लेते हैं। जब इसका, जब थोड़ी गर्मी आनी शुरू होती है ना तो काट के सारी सुखा के रख लेते हैं। फिर काफ़ी डिशेस में यूज़ होती है ये और बहुत ज़्यादा खुशबू होती है, टेस्ट भी इसका एनहेंस हो जाता है डिश का। करी में तो मैं डालती डालती हूँ। ये मैं पकौड़े निकाल रही हूँ। पकौड़े सिंपल ही डालती हूँ, उनमें कुछ नहीं डालती, मतलब कोई प्याज नहीं, कोई आलू नहीं, सीधे ही डाल देती हूँ ऐसे निकाल के। और पसंद करते हैं बच्चे भी, ऐसे ही पसंद करते हैं सिंपल पकौड़े। और ये साथ में ही हो जाएंगे ना इसके साथ कढ़ी में, और कढ़ी इसमें ये अब्जॉर्ब कर लेंगे बीच में पकौड़े, और बड़े अच्छे लगते हैं। क्योंकि अब अगर बाद में डालें तो अब्जॉर्ब नहीं करते ये। ये मक्खन निकाला है क्योंकि हम जो दही है वो अलग जमाते हैं और मलाई को अलग मतलब जाग लगाते हैं जो खट्टा होता है, तो इसलिए फिर मैं मुझे ऐसे ही निकालना पड़ा। ये मैं अपना <laughs> रोट बना रही हूँ। <laughs> मम्मी कह रही थी इतना बड़ा तवे पर नहीं आएगा, मैंने कहा नहीं आ जाएगा तवे पर, ऐसे हो ही नहीं सकता। तो ये मेरा मिक्स आटे की होती है रोटी, मैंने दो बनाई नहीं, बस दो बनाने की बजाय एक ही बना दी। और ये चकला है मेरा भारी लोहे का, स्टील का बना हुआ, तो इसको मैं ऐसे ही आटा उतार लेती हूँ इसका, रोज़ रोज़ नहीं धोती इसको। सब खा चुके हैं रोटी और मेरी अभी बारी आनी है। ये सारी क्लीनिंग वगैरह करती हूँ अच्छे से जल्दी जल्दी। आप बताएं कैसी जा रही है आपकी ज़िंदगी। जो मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं वो कमेंट्स में बताएं कि आप लोगों की कैसी ज़िंदगी जा रही है इन सर्दियों के दौरान। अब जो है हर एक स्टेट में अलग मौसम है। वैसे जो उत्तरी भारत है उसमें तो चल रही है सर्दी, लेकिन जो दूसरे स्टेट्स के हैं वहाँ तो जैसे अभी तमिलनाडु वगैरह में तो गर्मी होगी, महाराष्ट्र में भी गर्मी होती है। तो बस सभी की लाइफ ऐसे ही बिज़ी और घर के कामों में।
जल्दी जल्दी क्लीनिंग कर रही हूँ। और फिर आज शाम को बनाने हैं हमने शलगम, जो मम्मी ने कल किए थे। ये lassi बनी है जो मैंने मक्खन निकाला था। मक्खन मैंने वो lassi बनाई तो थी वीडियो, पता नहीं कहाँ गई वो, मैं ऐड नहीं कर सकी। वो मैंने जो ब्लेंडर होता है, इलेक्ट्रिकल जो ब्लेंडर होता है, उससे मैंने ब्लेंड ब्लेंडर से बनाई lassi, जग में डालकर ना मलाई। तो ये बड़ी अच्छी स्वाद lassi बनी, गाढ़ी गाढ़ी। और सर्दी में तो गाढ़ी lassi अच्छी लगती है। तो वैसे मैं पीती नहीं हूँ, आज मन कर किया पीने का, तो मैंने कहा चलो धूप में बैठ के पीती हूँ। कभी कभी टेस्ट चेंज कर लेना चाहिए। वो कहवे पी पी के मन और हुआ पड़ा है। और ये देखें हमारी हेल्पर है जो चूल्हे को मिट्टी लगा रही हैं। चूल्हे पर शाम को बनने हैं gonglu shalgam, gongluan ka saag. तो इसको मिट्टी लगने वाली थी, तो मम्मी आराम कर रहे थे, तो इसने कहा कि चलो मैं लगा देती हूँ। ये देखें शलगम पड़े हैं, ये मैंने काटने हैं, मम्मी ने छील के रख दिए थे, अब मैं काटूँगी। lassi पीकर यही करना है काम, सारा दिन चल सो चल, चलती का नाम गाड़ी। <laughs> बैठ जाएं तो बस फिर बैठ ही जाते हैं पक्के ही। बड़ी अच्छी लगा रही थी ये मिट्टी, बहुत अच्छी लगाई। हमारी वर्कर का नाम है मंजीत और बड़ी अच्छी है ये, बड़ी हेल्पफुल है, जो भी काम कहूँ कर देती है। ये मैं मैंने काट लिए सारे शलगम, बैठे बैठे अंदर साथ में म्यूज़िक सुनते। और बस ये रख भी दिए। और मैं आई थी इसमें इसको देखने, इसमें कितना है अभी, कितना टाइम लगेगा इसको घोटने में। सर्दी इतनी है कि पैरों में भी मैंने वूल के जूते पहने हुए हैं, ठंड इतनी लग रही है। देखो इतनी ठंड में बच्चे नहीं टिकते, पतंग उड़ा रहे हैं हमारे पड़ोसियों के बच्चे। हमें ये है कि जल्दी जल्दी काम निपटा कर रात का और जल्दी जल्दी बस सो जाए। ये मूंगफलियाँ खाई जा रही हैं। वो तो फिर सर्दियों में होता ही ये काम, यही काम है एक, साथ साथ में स्नैक्स की तरह बस सारा दिन यही चलता है।
ये मम्मी अब घोटा लगा रहे हैं, अभी नहीं लगा रहे, अभी नहीं लगा रहे, अभी तो मैं moongfli के छिलके डालने आई थी इसमें, अभी इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। ये मम्मी अब घोटा लगा रहे हैं साग को और इसको एकदम मैश कर लेंगे और इतना टेस्टी बनता है ना, लाजवाब। सर्दी का ये एक इसका shalgam ka saag और एक सरसों का साग, ये पंjab के मोस्ट फेवरेट डिशेस हैं, यानी कि जो सबसे पसंद की जाने वाली, बड़ी मज़े की बनती हैं ये।
गुड़ पाता है में?
तो आप भी बनाते होंगे, आप भी खाइए, आप भी और सबको खिलाइए। तो मैंने बस आपसे ये शेयर करना था आज का जो रूटीन था। तो चलें, चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। Bye bye, take care.